हेलो बच्चों, welcome to doctors adda. मेरा नाम है Bharti और मैं आपकी ज़ूलॉजी एजुकेटर हूं। neet 2024 का रिजल्ट आ चुका है। 1563 बच्चों का जो Re-NEET हुआ था बेटा लोग, वो भी आ चुका है और रैंक में ज्यादा कुछ चेंजेस नहीं है। तो अगर आप लोग इस समय neet 2025 की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर अगर 8 जुलाई को जो भी रिजल्ट आता है बच्चे, अगर उसकी प्रिपरेशन कर रहे हो, Re-NEET हो जाता है उसकी प्रिपरेशन कर रहे हो, तो अपने SCORE को आप कैसे इंप्रूव कर सकते हो, इस चीज पे आज का ये पूरा वीडियो सेशन रहेगा। कुछ साइंटिफिक वे है जो आपको हेल्प करेंगी अपने SCORE को इंप्रूव करने के लिए, तो इन्हीं सारी चीजों पे अपन लोग आज फोकस करने वाले हैं। छोटी सी वीडियो रहेगी तो मैं आपको बोलूंगी वीडियो पूरी देखना, क्योंकि आप लोगों के लिए बहुत बेनिफिशियल वीडियो हो सकती है, क्योंकि ये ट्राइड एंड टेस्टेड मेथड्स हैं और SCORE इंप्रूव होता ही होता है। ठीक है, तो यार स्टार्ट कर लेते हैं यार। सबसे पहले तो कि आप जो कुछ भी कर रहे हो, है ना, जो कुछ भी कर रहे हो, अगर आपने उसके लिए अपना पहला स्टेप लेने की हिम्मत रख ली है ना बेटा, तो आगे आप बहुत कुछ कर सकते हो। वो पहला स्टेप रखना ही बहुत ज्यादा हिम्मत का काम होता है, बाकी आगे चीजें अपने आप विद the flow होती रहती हैं। ठीक है, तो हमें क्या करना है, it's one small step for man, one giant leap for mankind. ऐसा कुछ कर जाओगे जो किसी ने सोचा ही नहीं होगा, है ना। एक छोटा सा स्टेप, इतना कुछ कर जाओगे, इतना कुछ मिल जाएगा, आपका सपना पूरा हो जाएगा। तो वो एक स्टेप लेने की हिम्मत आपके अंदर होनी चाहिए, और जिसमें वो हिम्मत है वो मुझे जरूर बताए कमेंट सेक्शन में कि मैम हम में हिम्मत है और हम पूरे साल भर पूरी कंसिस्टेंसी के साथ पढ़ाई करने वाले हैं। ठीक है, अब यार देखो कुछ चीजें जो हमें फॉलो करनी है जब हम लोग बात करते हैं कि मेरे को अपना SCORE इंप्रूव होना है, है ना, क्योंकि ऐसा बहुत बार होता है कि हमारी टेस्ट सीरीज चल रही होती है बेटा, और उन टेस्ट सीरीज में हमारे रेगुलर बेसिस पे या 400 और 450 के बीच में नंबर फॉलो हो रहे होते हैं। अब आप मेहनत भी कर रहे हो उस टाइम पे, लेकिन फिर भी आपका नंबर इंप्रूव नहीं कर रहा है, तो कुछ तो गड़बड़ होगी ना उस टाइम पे। अब वो गड़बड़ हमें पहचाननी है, है ना। अपने मेथड में, अपने पढ़ने के मेथड में थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करनी है, चेंज नहीं करना है, थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करनी है जिससे अपना SCORE ऊपर उठ सके, जिससे अपना SCORE आगे बढ़ सके, है ना, इंप्रूव हो सके। तो सबसे पहला जो मेथड है, जो ट्राइड एंड टेस्टेड मेथड है, वो है interval study. अब इसका मतलब क्या हुआ, देखो बेटा, इसका मतलब सिंपल सा है कि अगर अगर आप लोग सब कुछ एक साथ पढ़ने की कोशिश करोगे, मतलब आज आपके अंदर बहुत मोटिवेशन है, आपने सोचा आज तो पूरा एक यूनिट बायोलॉजी की कंप्लीट कर लूंगा, और वो यूनिट कौन सी है, जेनेटिक्स वाली, पूरी कंप्लीट कर लूंगा, कोई नहीं रोक सकता मुझे।
अब ये होता है ओवरफ्लो। अब वहीं पर अगर आप स्मॉल स्मॉल स्टेप्स में अपना सिलेबस कंप्लीट करते हो तो वो आपको ज्यादा बेनिफिशियल होता है कि आपने दो घंटा पढ़ लिया, ब्रेक ले ली, फिर दो घंटे पढ़ लिया, फिर ब्रेक ले लिया। ब्रेक इतनी लंबी नहीं लेनी है बेटा कि आपका सारा समय ही ब्रेक में चले जाए, ठीक है। ब्रेक ऐसे लेनी है कि आप बस रिफ्रेश हो जाओ, है ना, क्योंकि रिफ्रेश हो गए तो अगली वाली चीज को पढ़ने के लिए थोड़ी और मोटिवेशन आएगी और थोड़ा और अच्छे से, अच्छी कंसंट्रेशन से आप पढ़ पाओगे। तो इंटरवल लेके पढ़ना है, अपने आप को ओवरफ्लो नहीं करना है बेटा जी, ठीक है। ये नहीं सोचना है कि आज सारा कंप्लीट कर दूंगा, नहीं। अगर आप neet 2025 की प्रिपरेशन कर रहे हो ना बेटा, आपके पास आप मान के चलो अभी आपका क्या चल रहा है, जुलाई शुरू हुआ है बिल्कुल, तो उसके बाद आपके पास प्लेंटी अमाउंट ऑफ टाइम है। अगर आप थोड़ा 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 करके भी पढ़ोगे लेकिन अच्छी कंसंट्रेशन के साथ पढ़ोगे तो आपका सिलेक्शन पक्का है। तो इंटरवल स्टडिंग पे आपको फोकस करना है। नेक्स्ट चीज आती है revision is the key. मैं बार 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 बोलती हूं क्योंकि हमारे ह्यूमन ब्रेन की टेंडेंसी है कि आज जो आप लेक्चर में पढ़ोगे ना वो आपको कल तक सिर्फ 80% याद रहेगा। अब अगर आपने अगर आपने तुरंत revision कर लिया है ना, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ट्यूसडे को मेरी क्लास है, है ना, आज आपने पढ़ा, ट्यूसडे को आपने पढ़ा मुझसे, ठीक है, लेक्चर लिया, अब अगले दिन वेडनेसडे को बेटा आप मेरी क्लास नहीं है, तो आप क्या करोगे, वेंसडे को पढ़ोगे ही नहीं मेरा कुछ भी, है ना, पढ़ोगे नहीं, मेरे लेक्चर का कुछ नहीं पढ़ोगे। अब यही आप कर देते हो मिस्टेक। आपको क्या करना है, आपको भले ही आप यहां पर 10 मिनट दो बेटा जी, है ना, 10 मिनट से पन्ने पलट के देख लो, लेकिन वो टाइम देना पड़ेगा, क्योंकि उस अगर आप ये 10 मिनट दे देते हो ना, उसका मतलब ये है कि आपने वो 80% को 100% कर दिया है। क्योंकि अगर आप ये 10 मिनट नहीं देते हो और अब सीधे आप थर्सडे को मेरा लेक्चर देखने से पहले revision करते हो तो आधी से ज्यादा चीजें आपकी गायब हो चुकी होंगी, गुल हो चुकी होंगी, बिल्कुल दिखेंगी नहीं, ठीक है। तो हमें ये गैप देना ही नहीं है, हमें वेट नहीं करना कि यार मेरा पेपर तो अगले साल मई की फर्स्ट संडे को है तो उससे पहले ही रिवाइज करूंगा, नहीं, टाइम टू टाइम revision करना है और जितना ज्यादा revision हो सके, जितनी जल्दी revision हो सके revision करना है, ठीक है। थर्ड आपका आ जाता है आपको अपनी मेमोरी टेस्ट करनी है, ठीक है। अब इसके लिए एक बहुत अच्छा मेथड जो मैं खुद पर्सनली अप्लाई करती हूँ वो ये है कि यार देखो बेटा, मुझे लिख के पढ़ने की आदत है, है ना, तो मैं बोलती हूँ कि लिख के अगर हम लोग जो चीज पढ़ते हैं ना वो हमारे दिमाग में ज्यादा रिटेन हो जाती है। तो जब आपने मान लो एक टॉपिक पढ़ लिया है, आपने एक चैप्टर पढ़ लिया, मान लो फॉर एग्जाम्पल आपने रिप्रोडक्टिव हेल्थ वाला चैप्टर पढ़ा है, है ना। अब उसको उसमें आपको पता है कि यार कुछ टॉपिक्स है, मेन टॉपिक्स, जैसे कि आपका हो गया कॉन्ट्रासेप्शन मेथड हो गया, इनफर्टिलिटी हो गया, एसटीआईज हो गया और कुछ इंट्रोडक्टरी पार्ट है। अब आपको टॉपिक पता है, है ना। अब आपको क्या करना है, उसको एक प्लेन पेपर में, एक ही पेपर में सारे main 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 point बन लिखने हैं। अब इससे क्या होगा, मेन पॉइंट आप लिख लोगे, जिस पॉइंट पे आप अटकोगे उस पॉइंट पे आपको पता होगा कि यार ये वाला पॉइंट मुझे दोबारा रिवाइज करना है। और दूसरी चीज, आपके शॉर्ट नोट साथ के साथ बन जाएंगे। तो ये एक तीर से दो दो निशाने वाली बात हो जाती है। तो यहां पर आप इस तरह से अपनी मेमोरी टेस्ट कर सकते हो। दूसरी मेमोरी टेस्ट करना क्या है कि यार सिर्फ टेस्ट सीरीज का वेट नहीं करना है। आपके पास बुक्स हैं, आपके पास गूगल है, गूगल पे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं neet 2025 के लिए, neet के बहुत क्वेश्चन है। आपको क्या करना है, अपने आप को सेल्फ असेस करना है, है ना। आपको प्रैक्टिस टेस्ट देने हैं, आपको मॉक टेस्ट देने हैं आपको, क्योंकि अगर मॉक टेस्ट आप देखोगे दोगे तो उसके बाद जब अपने आप को आप इवैल्यूएट करोगे ना बेटा जी, तब आपको रियलाइज हो जाएगा कि यार मेरी ना यहां गलती हो रही है और यहां गलती हो रही है, तो मुझे इस वाले टॉपिक को दोबारा रिवाइज करना है। तो अपने आप को असेस करते रहना है और टाइमली, जैसे कि मैंने बताया यार, ब्रेक्स लेनी है, है ना। अब बायो की अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूं, अपन लोग क्या करते हैं, एनसीईआरटी बस रीड करते रहते हैं, रीड करते रहते हैं, रीड करते रहते हैं। सिर्फ रीड करने से काम नहीं सम-, कर होगा, आपको समझना पड़ेगा। सिर्फ रीड नहीं है बायो, है ना, सिर्फ रट्टा मारना बायो नहीं है यार। बायो तभी समझ आएगी, बायो तभी याद होगी जब आपको वो कंसेप्ट क्लियर होगा। तो आपको सिर्फ कंटेंट को रीड नहीं करना है, उसको समझना है। फिजिक्स को प्रैक्टिस करके समझना है, केमिस्ट्री को प्रैक्टिस करके समझना है, बायो को कंसेप्ट समझ के फिर याद करना है। बहुत अलग अलग सब्जेक्ट की अलग अलग तरीके होते हैं, लेकिन सिर्फ रीड नहीं करना है, हमें कंसेप्ट समझना पड़ेगा और अपने आप को ओवर लर्न नहीं करने देना है। अगर आपको पता है, हम सबको पता होता है कि हम एक दिन में कितना पढ़ सकते हैं। आपको पता है ना बेटा, अगर आप एक दिन में सात घंटे पढ़ रहे हो, है ना, तो आप अगले ही दिन ये मत सोचो आज मैं दस घंटे पढ़ूंगा। नहीं बेटा, नहीं हो पाएगा। आपको क्या करना है, सिंपल सी चीज है, अगर आप दिन में सात घंटे पढ़ रहे हो ना, तो धीरे धीरे करके आप इस टाइम को पीरियड को बढ़ा सकते हो, है ना। आज सात घंटे की जगह साढ़े सात घंटे पढ़ूंगा, ये फिर भी पॉसिबल है, ये पॉसिबल नहीं है। ये एक दिन कर लोगे, दूसरे दिन नहीं कर पाओगे। तो इन सारी चीजों का आपको ध्यान रखना है जब आप इस पॉइंट ऑफ टाइम पे अपनी neet 2025 की जर्नी स्टार्ट कर रहे हो या स्टार्ट कर दी है, ठीक है। और साथ ही साथ कुछ पॉइंटर्स, लेक्चर्स डेली अटेंड करने हैं, एनसीईआरटी पे फोकस रखना है क्योंकि एनसीईआरटी से बाहर पेपर नहीं आता है, बैकलॉग्स नहीं बनानी है, ठीक है, अपने खुद के नोट्स बनाने हैं, चाहे वो लेक्चर नोट्स हो चाहे वो शॉर्ट नोट्स हो। क्वेश्चन प्रैक्टिस डेली करनी है, फिर अपने आप को इवैल्यूएट भी करना है, इवैल्यूएट करके गलती समझ आएगी और फिर उसको रिवाइज करना है। ये पॉइंटर्स बेटा जी आपको फॉलो करने हैं, है ना। और मैं लिख के दे रही हूं, 110% गारंटी के साथ अगर आप इन चीजों को फॉलो करोगे ना बेटा, तो मैं लिख के दे रही हूं कि आपके स्कोर में इंप्रूवमेंट जरूर आएगी। आपको बस अपनी गलतियां पहचाननी है, अपने पढ़ाई के मॉडल में बस थोड़ी मॉडिफिकेशन करनी है, चेंज नहीं करना, क्योंकि चेंज करने से चीजें खराब होंगी, आपको मॉडिफाई करना है। तो इसी के साथ आज की ये वीडियो खत्म होती है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best and tata and bye bye.